आज के इस वीडियो में हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं what is action research क्रियात्मक अनुसंधान क्या है? तो रिसर्च के बारे में तो आपने सुना होगा, रिसर्च बार बार सर्च करना कि रिसर्च ने ह्यूमन की प्रॉब्लम्स को दूर करके ह्यूमन लाइफ को बहुत ही ज्यादा इजी बना दिया है। आज हम देखें साइंस टेक्नोलॉजी की बात करें, इसमें जो डेवलपमेंट हो रहा है, नए नए इन्वेंशन हो रहे हैं, चाहे हम एजुकेशन की बात करें, मेडिकल की बात करें, हर फील्ड में बिजनेस की बात करें, हर फील्ड में नए नए इन्वेंशन जो हो रहे हैं वो रिसर्च का ही तो एक परिणाम है, उसी का तो एक रिजल्ट है। तो रिसर्च ने ह्यूमन की प्रॉब्लम्स को दूर करके ह्यूमन की लाइफ को और ज्यादा ईजी बना दिया है। लेकिन रिसर्च के बारे में आपने एक और चीज सुनी होगी कि रिसर्च में टाइम ज्यादा लगता है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम Action Research की बात करेंगे। रिसर्च का एक ऐसा रूप है, एक ऐसा टाइप है जिसमें टाइम बहुत कम लगता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर कि आपको सर में दर्द हुआ और आपने क्रोसिन खाई और इमीडिएट आपके जो सर का दर्द धीरे धीरे ठीक हो जाता है। तो उसी तरीके से Action Research की बात करें तो जो हमारी लाइफ की या स्कूल की डे टू डे जो ये प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन जो है वो Action Research के द्वारा, क्रियात्मक अनुसंधान के द्वारा किया जाता है। तो एक ऐसा रिसर्च, Action Research मतलब जो भी प्रॉब्लम है उस पर एक्शन जल्दी से जल्दी लेकर उसको ठीक करने का प्रयास किया जाता है। जैसे आपने सुना होगा फास्ट ट्रैक कोर्ट, जहां पर जल्दी से जल्दी रिजल्ट तक पहुंचने की कोशिश की जाती है, ठीक है। तो उसी तरीके से Action Research है जहां पे जो भी प्रॉब्लम है उसका इमीडिएट सॉल्यूशन देने का प्रयास किया जाता है। तो अभी तक आपको समझ में आ गया होगा कि रिसर्च का ही एक टाइप जो है Action Research है, जिसमें प्रॉब्लम्स का इमीडिएट सॉल्यूशन खोजा जाता है, उसको जल्दी से जल्दी प्रॉब्लम्स को दूर करने की कोशिश की जाती है। तो अगर हम रिसर्च की बात करें तो research is a process of systematic study of any problem, कि किसी भी प्रॉब्लम्स का, ठीक है, रिसर्च में क्या होता है कि किसी भी प्रॉब्लम का एक सिस्टमैटिक स्टडी की जाती है, एक व्यवस्थित अध्ययन किया जाता है और उसके कारणों तक पहुंचा जाता है और उसका क्या सॉल्यूशन हो, हो सकता है उस पर बात की जाती है। लेकिन रिसर्च में टाइम भी बहुत ज्यादा लगता है, इसलिए अगर हम ट्रेडिशनल रिसर्च की बात करें, क्योंकि ट्रेडिशनल रिसर्च में टाइम बहुत ज्यादा लगता है, कई सालों लग जाते हैं, तो ट्रेडिशनल रिसर्च से हमारी जो डेली लाइफ की प्रॉब्लम है, स्कूल की जो ये डेली की जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्यूशन नहीं निकाला जा सकता ट्रेडिशनल रिसर्च से। तो फिर हमारी जो डेली लाइफ की प्रॉब्लम है, ठीक है, इसको हम फिर इसका सॉल्यूशन कैसे निकाला जाए, तो इसी के लिए जो रिसर्च का एक जो नया रूप हम आज जो हम पढ़ रहे हैं, क्या कहते हैं उसको, action research. The day to day problems of the school are solve by action research, ठीक है, कि स्कूल की जो डेली जो प्रॉब्लम है, रोजाना की जो समस्या है, इसका समाधान किसके द्वारा निकाला जाता है, Action Research. लेकिन Action Research की एक खासियत है कि it is based on traditional research method, कि ये जो परंपरागत जो अनुसंधान की जो विधियां उसी पे आधारित है। मतलब कैसे आधारित है, Action research में भी जो भी प्रॉब्लम्स है उसके कारणों का पता लगाना, उसके सॉल्यूशन तक पहुँचना तो एक सिस्टमैटिक तरीके से ही किया जाता है। लेकिन एक ट्रेडिशनल रिसर्च से किस तरह से अलग है कि ट्रेडिशनल रिसर्च में टाइम ज्यादा लगता है, लेकिन Actionresearch में जो इमीडिएट सॉल्यूशन की बात की जाती है, जल्दी से जल्दी जो प्रॉब्लम्स है उसके कारणों का पता लगाकर उसको ठीक करने का प्रयास किया जाता है। तो ट्रेडिशनल रिसर्च में सालों लग जाते हैं, लेकिन Actionresearch में कुछ ही दिन में हम सॉल्यूशन तक पहुँच जाते हैं। Various problems related to school are included in this, कि इसमें विद्यालय से संबंधित जो अलग-अलग प्रॉब्लम्स है, चाहे हम डिसिप्लिन की बात करें, चाहे हम साफ सफाई की बात करें, चाहे हम टीचिंग लर्निंग की बात करें, चाहे टीचर्स के एटीट्यूड की बात करो, चाहे बच्चों के इंटरेस्ट की बात करो, तो जो स्कूल की जो डेली लाइफ की जो प्रॉब्लम्स हैं एक किसमें शामिल किया जाता है, इंक्लूड किया जाता है Actionresearch में। और जो डेली जो प्रॉब्लम है, डेली लाइफ की जो प्रॉब्लम है, इसका सॉल्यूशन भी किसके द्वारा निकालने का प्रयास किया जा रहा है, Actionresearch के द्वारा। So immediate solution to any problem related to school is called Actionresearch, कि विद्यालय से संबंधित किसी समस्या का तत्कालीन समाधान क्रियात्मकअनुसन्धान कहा जाता है। तो अभी तक आपको Actionresearch समझ में आ गया होगा कि ये जो बाकी की रिसर्च है, ट्रेडिशनल रिसर्च है, उससे किस तरह से ये अलग है, क्योंकि ट्रेडिशनल रिसर्च में कई सालों लगते हैं, टाइम ज्यादा लगता है, लेकिन Actionresearch में इमीडिएट सॉल्यूशन की बात की जाती है, तत्कालीन समाधान की बात की जाती है। सो, अगर हम Actionresearch की बात करें तो इसको कहाँ पे कंडक्ट किया जाता है, इसको स्कूल में कंडक्ट किया जाता है, किसी ऑर्गेनाइजेशन भी कंडक्ट, किसी अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन में भी इसको कंडक्ट कर सकते हैं। लेकिन देखिए हम बात करें एजुकेशन की तो अभी हमारा फोकस स्कूल पे होगा, कॉलेज पे होगा। तो इसका जो हम इसको, इसका जो संपादन किया जाता है कहाँ पे किया जाता है, स्कूल में किया जाता है, ताकि स्कूल की जो डेली लाइफ की जो वहाँ की जो प्रॉब्लम्स है उसका जल्दी से जल्दी सॉल्यूशन मिल सके और स्कूल में जो टीचिंग लर्निंग जो प्रोसेस है उसको स्मूथली आगे बढ़ाया जा सके। ठीक है, तो इसीलिए जो Actionresearch है कहाँ पे कंडक्ट किया जा रहा है, स्कूल में कंडक्ट किया जा रहा है, ताकि स्कूल की जो प्रॉब्लम्स है जल्दी से जल्दी उनके सॉल्यूशन तक पहुँचा जा सके और टीचिंग लर्निंग को एक सही पाथ पर आगे बढ़ाया जा सके। So the credit for using it has been given to Stephen M Corey, कि इस Actionresearch को प्रयोग करने का, इसको आगे बढ़ाने का, इसको इंट्रोड्यूस करने का श्रेय किसको जा रहा है, स्टीफन एम कोरे को इसका जो एक तरह से आप कह सकते हो कि श्रेय उनको दिया जा सकता है, क्रेडिट उनको दिया जा सकता है। In this the principal of the school, inspector and teacher are the researcher. कि अगर Actionresearch की बात करें, आपको ये भी पता चल गया Actionresearch क्या है, आपको ये भी पता चल गया कि स्कूल में कंडक्ट होता है, अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन भी कंडक्ट हो सकता है। तो स्कूल में कंडक्ट हो रहा है तो रिसर्चर कौन है, तो रिसर्चर या शोधकर्ता कौन है, वहां का प्रिंसिपल। आप एज ए टीचर आप भी रिसर्चर हो सकते हो, वहाँ के जो इंस्पेक्टर हैं वो हो सकते हैं। तो एक स्कूल में कंडक्ट किया जा रहा है तो वहाँ के टीचर, प्रिंसिपल, इंस्पेक्टर, ये सारे रिसर्चर हो सकते हैं।
All these people try to fix the problems of the school quickly through action research. के सभी लोग Action Research के द्वारा जो विद्यालय की जो समस्या है उसको जल्दी से जल्दी ठीक करने का प्रयास करते हैं। अब हम बात करते हैं Action Research के क्या-क्या ऑब्जेक्टिव हैं, क्या-क्या उद्देश्य हैं। To make the working system of the school effective, कि विद्यालय की जो कार्य प्रणाली है उसको प्रभावशाली बनाना। To develop the learning level of the student, कि विद्यार्थियों के अधिगम स्तर का विकास करना। To create an effective teaching learning environment in the school and classroom, कि विद्यालय व कक्षा कक्ष में शिक्षण अधिगम के एक प्रभावशाली जो वातावरण है उसका निर्माण करना। To improve the working system of the school, की विद्यालय की जो कार्य प्रणाली है उसमें सुधार करना। To develop scientific attitude among the teacher, principal and invigilator या इंस्पेक्टर ऑफ द स्कूल, कि विद्यालय के जो शिक्षक हैं, प्रधानाचार्य हैं, जो निरीक्षक हैं, उनमें वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास करना, किसके माध्यम से? Action Research के द्वारा। And to give suggestion to educational administrator and manager for improvement and change in the functioning of the school. तो ओवरऑल हमें क्या समझ में आ रहा है कि Action Research का जो ऑब्जेक्टिव है कि ना केवल टीचिंग लर्निंग जो है उसको इफेक्टिव बनाना, बल्कि स्कूल को एक बेहतर स्कूल बनाना। ठीक है, स्कूल में क्या होगा कि अगर, अ, टीचर जो है मिलकर काम करेंगे, बच्चों की प्रॉब्लम्स को समझेंगे, डे टू डे जो स्कूल की जो प्रॉब्लम्स है, चाहे हम बात करें बच्चों के बिहेवियर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, करिकुलम से रिलेटेड प्रॉब्लम है, डिसिप्लिन से रिलेटेड प्रॉब्लम है, चाहे साफ सफाई से रिलेटेड प्रॉब्लम है, चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, Action Research के द्वारा टीचर्स, प्रिंसिपल इन प्रॉब्लम्स का पता लगाकर उसको अगर दूर करेंगे तभी तो स्कूल एक अच्छा स्कूल हो सकता है। स्कूल की प्रॉब्लम्स अगर दूर होंगी तभी तो स्कूल में टीचिंग लर्निंग इफेक्टिव हो सकता है। तो Action Research के द्वारा जो स्कूल की जो डेली जो ये प्रॉब्लम है, डे टू डे की जो प्रॉब्लम है, उसको दूर करने का प्रयास किया जाता है ताकि टीचिंग लर्निंग जो है इफेक्टिव हो सके। स्टेप्स ऑफ Action Research, तो अब ये भी क्वेश्चन आता है कि चलो Action Research तो समझ में आ गया क्या है, इसके ऑब्जेक्टिव क्या है, लेकिन स्टार्ट कैसे करें Action Research, कहाँ से स्टार्ट करें? तो देखिए इसके स्टेप्स और Action Research, देखिए आप में से बहुत सारे डीएलएड के बच्चे हैं, बीएड के बच्चे हैं, तो जब आप स्कूल में इंटर्नशिप के लिए जाओगे और जाने पर आपको Action Research करना होगा तो आपके सामने क्वेश्चन होगा कि स्टार्ट कैसे करें। तो इतना तो आपको समझ में आ गया ना कि Action Research में स्कूल से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स हैं उसका पता लगाया जाता है और उसके सो-, उसको, मतलब उसका समाधान करने का प्रयास किया जाता है। तो स्टार्टिंग कैसे करें? तो सबसे पहले आइडेंटिफाइंग द प्रॉब्लम, समस्या की पहचान करना। तो देखिए सबसे पहले स्कूल में जाते हैं तो स्कूल में अलग-अलग तरह की प्रॉब्लम हो सकती है।
हो सकता है करिकुलम से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, हो सकता है टीचिंग मेथड से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, हो सकता है कि टीचर्स का जो बिहेवियर हो वो ठीक ना हो, उससे रिलेटेड प्रॉब्लम है, बच्चों के इंटरेस्ट से रिलेटेड हो सकता है, ठीक है, डिसिप्लिन से रिलेटेड हो सकता है, स्कूल में सिक्योरिटी से रिलेटेड हो सकता है, साफ सफाई से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकता है। तो अलग-अलग प्रॉब्लम स्कूल में हो सकती है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ये देखना है कि स्कूल में कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स हैं। तो आइडेंटिफाइंग द प्रॉब्लम, समस्या की पहचान करना। अब मान लो आपने पाँच छह प्रॉब्लम्स जो है आपने देख ली कि अलग-अलग ये प्रॉब्लम है, problem one, problem two, three, four, five, six, तो आप एक साथ सभी प्रॉब्लम का तो सॉल्यूशन नहीं निकाल सकते ना, तो उसमें से आप कोई भी एक प्रॉब्लम जो है आप सेलेक्ट करो। आपने एक प्रॉब्लम जो सेलेक्ट किया, मान लो आपने सेलेक्ट किया कि बच्चों के डिसिप्लिन से रिलेटेड जो प्रॉब्लम है आपने उसको सेलेक्ट किया कि क्लास में डिसिप्लिन से रिलेटेड प्रॉब्लम है इसलिए जो बच्चे ठीक से पढ़ नहीं पाते, तो आपने अलग-अलग प्रॉब्लम में से कोई किसी एक प्रॉब्लम को सेलेक्ट किया। उसके बाद क्या हुआ, डिफाइन। अब आप अपनी प्रॉब्लम जो आपने सेलेक्ट किया, डिसिप्लिन से रिलेटेड जो सब्जेक्ट किया, तो उसको आप वन टू वर्ड्स में उसको डिफाइन करो, ठीक है। उसके बाद डिलिमिट द प्रॉब्लम, डिफाइन भी किया, डिलिमिट का मतलब है कि आप जो Action Research है, ये रिसर्च कहाँ तक लिमिट है, आप किस क्लास पे कर रहे हैं। आप पूरे स्कूल पे तो कर नहीं सकते, तो आप किस क्लास पे कर रहे हो, आप सिक्स क्लास पे कर रहे हो, सेवन्थ क्लास पे कर रहे हो, एट्थ क्लास पे कर रहे हो, तो आपकी जो क्या है, जो अपनी स्टडी है उसको डिलिमिट करनी होगी, प्रॉब्लम्स को डिलिमिट करनी होगी। मान लो आपने जो ये प्रॉब्लम है इसको डिलिमिट किया क्लास एट तक, ठीक है, आप इसको क्लास एट पर कर रहे हो। उसके बाद discuss possible causes of the problem, फिर क्या करना कि समस्या के जो संभावित कारण है उस पर आप आ, बाकी टीचर्स के साथ आप डिस्कस कर सकते हो कि अच्छा डिसिप्लिन से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो इसके जो पॉसिबल जो कॉजेस हैं क्या-क्या हो सकते हैं। उसके बाद आता है formulation of research hypothesis. Research hypothesis क्या है, मतलब इसको आप कह सकते हो कि पॉसिबल सॉल्यूशन, कि अच्छा पॉसिबल कॉजेस हैं तो इसके पॉसिबल सॉल्यूशन क्या-क्या हो सकते हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है रिसर्च डिजाइन। तो अब आपको एग्जैक्ट प्रॉब्लम का पता लगाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको रिसर्च करनी पड़ेगी। रिसर्च के लिए आपको डिजाइन तैयार करना पड़ेगा। किस तरह का डिजाइन, सबसे पहले कि आप ये डिसाइड करोगे, प्लानिंग करोगे कि आप जो डाटा है किससे कलेक्ट करोगे। मान लो एट्थ क्लास की बात करेंगे तो एट्थ क्लास में जितने बच्चे हैं आप उनसे बात करोगे, आप एट्थ क्लास के जो टीचर हैं आप उनसे बात करोगे, ठीक है, जो और स्कूल के जो वर्कर्स हैं आप उनसे बात करोगे, आप बच्चों के पेरेंट्स से भी बात कर सकते हो। तो रिसर्च डिजाइन में आपको ये चीज डिसाइड करनी होती है, प्लान करना होता है कि आप किन किन मेथड्स के थ्रू आप किससे डाटा कलेक्ट करेंगे, आप इंटरव्यू के थ्रू करेंगे, ऑब्जर्वेशन के थ्रू करेंगे, क्वेश्चनियर के थ्रू करेंगे, आप डाटा कैसे कलेक्ट करेंगे। तो इसका एक रिसर्च डिजाइन आपको तैयार करना है कि कितने दिन में आप रिसर्च करोगे, किन किन मेथड्स का यूज करोगे, किस तरह से डाटा कलेक्ट करोगे, किन किन से बात करोगे। उसके बाद डाटा कलेक्शन, फिर नेक्स्ट आता है आप डाटा को कलेक्ट करोगे, ठीक है, आप बच्चों से बात करोगे, टीचर से बात करोगे, उनके पेरेंट्स से बात करोगे, स्कूल में जो और स्टाफ है आप उससे बात, बात करोगे।
और उसके बाद डाटा आपने कलेक्ट किया, उसके बाद आप डाटा को एनालाइज करोगे, तब आपको एक वास्तविक जो प्रॉब्लम है उसका पता चलेगा कि एक्चुअल में अगर क्लास में डिसिप्लिन से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो उसकी, उसका रीजन क्या है, तो आपको एग्जैक्ट रीजन पता चलेगा। और जब आपको कारण पता चल जाएगा तो आप उसको, उसका सॉल्यूशन ढूंढोगे, आप उसको ठीक करने की कोशिश करोगे, ठीक है। कंक्लूजन, और लास्ट में फिर एक क्या होता है, कंक्लूजन तक आप पहुंचोगे कि क्या प्रॉब्लम थी, उसको कैसे सॉल्व करने के लिए आपने क्या-क्या उपाय किए, ठीक है। और जनरलाइजेशन, मान लो आपने एक प्रॉब्लम दूर कर ली तो उसके बाद इसी तरीके का जो आपने इसमें जो एफर्ट्स किया स्कूल की दूसरी जो प्रॉब्लम है उसको दूर करने में फिर से आप इस तरह का प्रयास कर सकते हो। और लास्ट में एक यहाँ पे फीडबैक भी होता है कि बाद में पता लगाने की अच्छा आपने जो एफर्ट्स किया, जो प्रयास किया, उससे बच्चों की प्रॉब्लम कहाँ तक दूर हुआ। तो इस तरह से Action Research के स्टेप्स हैं, ठीक है, क्रियात्मक अनुसंधान के चरण हैं। जब भी आप स्कूल में जाओ Action Research के लिए तो सबसे पहले आपको देखना है कि स्कूल में क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है, उनमें से किसी एक प्रॉब्लम को सेलेक्ट करो। उसके बाद फिर आप जो भी प्रॉब्लम है, आप एक तरह से, अ, डेफिनेशन या डिफाइन की हम बात करें तो यहाँ पे आपको जो आपका टॉपिक जो होता है, यहाँ पे आप टॉपिक मेंशन करते हो कि आपने टॉपिक क्या लिया, डिलिमिट, उसके कॉजेस पर बात करना, पॉसिबल जो सॉल्यूशन है, ठीक है, रिसर्च डिजाइन करना, डाटा कलेक्ट करना, एनालिसिस करना और एक कंक्लूजन तक पहुँचना और उसको फिर जनरलाइज करना। तो ये Action Research के स्टेप्स हैं। इसके बाद अगर हम बात करें कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Action Research की, क्रियात्मक अनुसंधान की क्या विशेषताएँ हैं। There is an immediate solution to any problem in this, कि हमें जैसे पता चल गया कि Action Research में क्या है, किसी भी प्रॉब्लम का इमीडिएट सॉल्यूशन की बात की जाती है, इससे किसी भी समस्या का तत्काल समाधान होता है। This can only be done by a person who is directly related to the problem, कि ये केवल वही व्यक्ति कर सकता है जो उस समस्या से प्रत्यक्ष रूप से जुड़ा हो। मान लो हमने एट्थ क्लास की बात की और आप पढ़ाते हैं, अ, फिफ्थ क्लास में, ट्वेल्थ क्लास में, तो क्या आप उनकी प्रॉब्लम्स को आप पता लगा सकते हैं? ठीक है, आप क्या आइडेंटिफाई कर सकते हैं? तो आइडेंटिफाई वही कर सकता है ना जो उस क्लास में पढ़ाता है। तो इसलिए this can only be done by a person who is directly related to the problem, कि उस प्रॉब्लम से डायरेक्ट जुड़ा हुआ हो। आप अपनी क्लास को पढ़ाते हैं तो आपको अपनी क्लास में बच्चों की प्रॉब्लम्स के बारे में पता होगा, तभी तो आप अपनी क्लास पे Action Research कर सकते हैं। Its subject matter is related to daily और प्रैक्टिकल लाइफ, कि इसकी जो विषय वस्तु है दैनिक और व्यवहारिक जीवन से हमारे संबंधित होती हैं। तो ऐसा नहीं है कि Action Research सिर्फ स्कूल में किया जाता है, डेली लाइफ की जो प्रॉब्लम है, कोई ऑर्गेनाइजेशन है, वहां पे भी Action Research किया जा सकता है। It is a solution to the daily and real problem of the school life, के विद्यालय जीवन की दैनिक व वास्तविक समस्याओं का एक समाधान है। Its purpose is to improve school functioning, इसका उद्देश्य विद्यालय की जो कार्य प्रणाली है उसमें सुधार करना और विद्यालय को और बेहतर बनाना। This research is completed in a very short time, कि यह अनुसंधान बहुत ही कम समय में पूरा किया जाता है, इसलिए तो उसको हम Action Research कहते हैं।
इसके एडवांटेजेस क्या क्या हैं? Action research is a very important tool for solving the problem of education की क्रियात्मक अनुसंधान शिक्षा की जो डेली जो ये प्रॉब्लम जो होती हैं इनको इन, इनके समाधान का एक बहुत ही महत्वपूर्ण उपकरण है, बहुत ही महत्वपूर्ण टूल है। Under this solution to the problems of teaching are found through scientific method, कि इसके अंतर्गत शिक्षण की जो समस्या है उसको साइंटिफिक मेथड, वैज्ञानिक विधि से उसका समाधान खोजा जाता है। Action research is a powerful means of development in the functioning of the school की क्रियात्मक अनुसंधान विद्यालय की कार्य पद्धति का विकास करने का एक सबल तरीका है। तो इससे जो स्कूल की जो फंक्शनिंग है उसको और बेहतर बनाया जा सकता है। Through this the teacher tries to solve the problem of the class and the school, कि इसके द्वारा शिक्षक कक्षा तथा विद्यालय की जो समस्याएं हैं उसको सुलझाने का प्रयास करता है ताकि टीचिंग लर्निंग जो है एक सही डायरेक्शन में आगे बढ़ सके। It aim is to make education better, कि इसका उद्देश्य शिक्षा को उत्तम बनाना है। It is a scientific method to study problem, कि यह समस्याओं के अध्ययन का एक वैज्ञानिक तरीका है, एक वैज्ञानिक पद्धति है। अब इसके स्कोप की बात करें तो Action Research स्कूल में कहाँ कहाँ किया जा सकता है, तो टीचिंग मेथड पर किया जा सकता है कि ये देखने के लिए कि कौन कौन से टीचिंग मेथड किस क्लास के लिए इफेक्टिव है, तो टीचिंग मेथड पे किया जा सकता है, टीचिंग एड्स पर किया जा सकता है। Action Research की टीचिंग एड्स की हम बात करें, चाहे वर्किंग की बात करें, चाहे नॉन वर्किंग की बात करें, ठीक है, तो टीचिंग एड्स पर भी Action Research किया जा सकता है। लैंग्वेज डिफिकल्टीज की लैंग्वेज से रिलेटेड बच्चों को प्रॉब्लम होती है तो उस पर Action Research किया जा सकता है। Problem related to social science, अगर हम सोशल साइंस की बात करें या इस सब्जेक्ट में बच्चों के इंटरेस्ट को लेकर भी Action Research किया जा सकता है, ठीक है, बच्चों की प्रॉब्लम को भी लेकर Action Research किया जा सकता है। और इसके अलावा हम ये भी देखते हैं कि बच्चा क्लास में हमेशा घर से तो निकलता है लेकिन आ, स्कूल में नहीं जाता, क्लास में नहीं जाता, एब्सेंट रहता है, क्लास को बंक करता है, तो इससे रिलेटेड ये जो प्रॉब्लम है इस पर भी Action Research किया जा सकता है। और इसके अलावा बच्चा जो है बार बार स्कूल लेट पहुंचता है, डेली लेट पहुंचता है, तो इस प्रॉब्लम पे भी Action Research किया जा सकता है। इसके अलावा effectiveness of homework given by teacher, कि टीचर्स के द्वारा जो बच्चों को होमवर्क दिया जा रहा है कितना इफेक्टिव है, उससे बच्चों को क्या सीखने को मिल रहा है, तो इस पर भी Action Research हो सकता है। Student interest, attention, readiness and curiosity, इन पे भी Action Research किया जा सकता है। Problem of student cheating in examination की बच्चे बार बार जो एग्जाम में नकल करते हैं इस पर भी आप Action Research कर सकते हो। इसके अलावा problem related to the organisation and administration of the school की विद्यालय के संगठन एवं प्रशासन से संबंधित जो समस्या है उस पर भी Action Research कर सकते हैं। तो इतने सारे टॉपिक मैंने आपको बता दिए, और जब आप स्कूल में जाना, आपको Action Research करना हो तो इनमें से आप कोई भी टॉपिक लेकर उस पर आप रिसर्च कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हमने Action Research के कंसेप्ट को समझा, इसके क्या स्कोप है, इसके क्या इंपॉर्टेंस है, इसके क्या स्टेप्स हैं, हमने इन सभी पॉइंट्स पर बात की। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।